निर्भया केस से जुले हुए इस वक्त जो तमाम अपडेट्स आ रही है उसमें ये के पटेला हॉस कोट में सुनवाई शुरू हो चुकी है अपसे थोड़ी दर पहले सुप्रेम कोट ने रिवी प्रेटिशन को खारिश कर दिया पटेला हॉस कोट में निर्भया के मातापित जारी करने पर शुरवाई शुरू हो रही है अब ऐसी सिति में सुप्रेम कोट में रिवी प्रेशन अक्शे के खारिज कर दी इसलिए माना ये जा रहा है कि अक्शे के डेट वारन्ट जारी करने के सिलसले में अभी देरी हो सकती है क्योंकि साथ दिनों का वक्त अब रिव मर्सी पेटिशन का बचता है। सुप्रीम कोट ने आज अपना फैसला दिया जिसमें रिवे प्रेटिशन को तो खारिश कर दिया मगर इस पूरे मामले में निर्भया के वकील और उनके बाता पिता का क्या कहना है आए सुन लेते हैं। सकती है तो डेफिनेटली आज भी डेस सेंटेंस के एग्जुकिशन का और कर सकती है। लेकिन अभी मरसी जो बिनाए कि है उसका फाइनल कोई भी रिजेक्शन का हम लोगों के पास अभी और नहीं आया है। अगर पब्लिक की भाषा में समझे जाए तो कितने दिन में ये जो दोशी है वो फासिती है। हम ऑन वर्ड ये कुछ नहीं कह सकते कि कितना दिन फिर भी हम उम्मीद कर रहे हैं कि कमिंग जन्वरी जो है 2020 में जन्वरी में ये मेटर पूरी तरीके से ये क्लोज होगा और उनके डेस सेंट्रेंस के एग्जुकिशन का ओर्डर हो गया। है कि यहां भी उनका डेसीजन हो जाएगा कफासी होगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आज जो आया है ये सफर हम लोगों का बहुत दर्द भरा रहा है लिक एक पल हम लोगों के लिए बहुत भारी था कि क्या होगा क्या नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सब दिलिलों को सुनते होगे सब खारिज कर दिया कि पानी का हवा का हवाला दे रहे तो उनको में कुछ नो कुछ ऐसा उनके पास अगर कुछ है तो उनको रखना चाहिए पॉइंट पॉइंट उनको रखाने शिरफ हवा बाने और विन्या जहा के बाद करते रहे सुप्रीम बोतनों का खारिज कर दिया है रिव्यू पर्टिशन खारिज कर दिया है